Hello friends, welcome to Mantra. आज हम आपको बता रहे हैं UP टीईटी में online form किस प्रकार भरते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है, उत्तर प्रदेश सरकार ने UP टीईटी के लिए ऑनलाइन आवेदन मंगवाए हैं। ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए आपको सबसे पहले जानकारी ये होनी चाहिए कि आप कौन सी वेबसाइट पे जाएंगे। आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए कि आप जो ऑफिशियल वेबसाइट कौन सी है, नहीं तो आप बहुत सारी वेबसाइट्स ऐसी हैं जो आपको UP टीईटी 2015 के बारे में बहुत सारी जानकारी उपलब्ध कराती हैं, लेकिन वो ऑफिशियल वेबसाइट नहीं है। जैसा कि हम आपको बताते हैं, सबसे पहले आप जाइए किसी भी सर्च इंजन में। यहाँ पर हम जा रहे हैं Google dot co dot in पर क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपके सामने ये आएगा। इस पर क्लिक करेंगे UP टीईटी 2015। जैसे इस पर सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी वेबसाइट्स आपको मिलेंगी जो आपको UP टीईटी 2015 के बारे में जानकारी देती रहेंगी। लेकिन आपको देखना यह है कि ऑफिशियल वेबसाइट कौन सी है जिस पे आपको मुख्य जानकारी मिलेगी और जहां से आप आवेदन फॉर्म ऑनलाइन रजिस्टर्ड कर सकते हैं। UP टीईटी की ऑफिशियल वेबसाइट है जिस पे आपको पूरी जिस पे आपको पूरी और विश्वसनीय जानकारी प्राप्त होगी, जहां पर आपको Registration करना होता है। यदि आपको इस वेबसाइट का नाम पहले से पता है और नहीं पता है तो आपको पहले किसी पेपर पे लिख लीजिए कि ये वेबसाइट पे ही आपको जो काम करना है वो कीजिएगा। अन्य जो वेबसाइट्स हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स आपको प्राइवेट वेबसाइट्स मिलेंगी जो आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन तो देंगी, लेकिन आप उस पर Registration नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करें, यदि यहाँ पर हम डबल क्लिक कर देते हैं तो आपको ये डायरेक्ट आप इस साइट पे चले जाते हैं। क्लिक करेंगे, लेकिन यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए ये Registration फॉर्म आ गया है डायरेक्ट, लेकिन इसके दिशा निर्देश और विशेष जानकारी आपको नहीं मिल पाई है। तो आप क्या करिए, यहाँ से बैक में जाइए। यहाँ पर आपकी जो ये वेबसाइट का नाम है UP basic E D U board dot G O V dot in, इसको आप कॉपी कर लें और यहाँ पर नया टैब लें और यहाँ पर इसको आप पेस्ट कर दें या यहाँ पर इस तरीके से लिख लें। उसके बाद इंटर प्रेस करें तो आपको UP basic E D U board G O V dot in की वेबसाइट ओपन हो जाती है। यदि आपने यहाँ पर इस पर डबल क्लिक किया हुआ है और ये फॉर्म आ रहा है, इसमें भी आपको कोई समस्या नहीं है। इससे आप मेन मेन्यू पे कैसे जाएंगे, यहाँ पर आप देखिए राइट साइड में आपको मिलेगा होम। होम पे क्लिक करेंगे तो आपको इसके मेन पेज पे आप पहुँच जाएंगे। मेन पेज पे पहुँचने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर इसको पूरी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है।
यहाँ पर आपको step one, step two, step three, step four और लास्ट में आपको दिया गया है यहाँ पर भरा हुआ Registration, ये फाइव स्टेप है। यदि आपको किसी टाइप की हेल्प की ज़रूरत है तो आपको यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर्स भी उपलब्ध हैं। आप जब फॉर्म भरने जाएं तो सबसे पहले क्या करें, यहाँ पर स्टेप वन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो ये साइट क्या है, इसकी पीडीएफ फाइल है वो ओपन हो जाएगी, तो आपको इस पर क्लिक नहीं करना चाहिए। सबसे पहले जब भी कभी आप वेबसाइट पे काम करें या नेट पे काम करें तो कभी किसी चीज़ पे क्लिक नहीं करना चाहिए। सदैव आप माउस का राइट क्लिक करें और open link in new tab करना चाहिए। न्यू टैब करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे ये इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर ओपन हो जाती है। ओपन होने की तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको यूपी टीटी में जो दिशा निर्देश हैं यहाँ पर आपको सारे डिटेल आ गई है। अब इसमें एक एक करके सभी चीज़ को आपको पढ़ना है। विज्ञप्ति दिनांक, किस डेट में विज्ञप्ति दी गई है, आप यहाँ पर डबल क्लिक ना करें। कभी भी कहीं पर भी किसी लिंक को ओपन करना हो तो कभी भी नेट पे डबल क्लिक नहीं करना चाहिए। राइट क्लिक करें, न्यू टैब में ओपन करें। न्यू टैब में ओपन करेंगे तो ये लिंक आपको यहाँ पर ओपन हो जाएगा इस तरीके से। यहाँ पर इसकी पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी कि किस डेट में क्या-क्या करना है। ये आपकी शासनादेश है जो गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश के तरफ से जारी किया गया है। इसमें सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। ऑनलाइन पंजीकरण प्रारंभ करने की तिथि क्या है, आवेदन शुल्क जमा करने की तिथि क्या है, ऑनलाइन पंजीकरण की अंतिम तिथि क्या है, आवेदन शुल्क जमा करने की तिथि क्या है, ऑनलाइन आवेदन पूर्ण करने की तिथि क्या है, और यदि आपने कोई गलत इन्फॉर्मेशन दी है तो उन गलतियों को कैसे सुधारेंगे और उसकी लास्ट डेट क्या है, ये यहाँ पर दी हुई है। इस प्रकार से आपको सारी पूरा विज्ञप्ति आपको यहाँ पर मिल जाती है। अब हमने आपको बताया था यदि इसको चाहें तो आप राइट क्लिक करके यहाँ पर सेव एज करेंगे तो आप इसको अपने सिस्टम में किसी भी फोल्डर में इसको सेव कर सकते हैं। यहाँ पे नाम देकर यहाँ लोकेशन चूज करके इस चीज़ को आप सेव कर सकते हैं अपने सिस्टम में। यदि आपके पास प्रिंटर लगा हुआ है तो आप यहाँ पर प्रिंट आइकन पर क्लिक करके इसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं। हमने आपको बताया था इस पर क्लिक ना करें तो इससे फ़ायदा ये होता है, यदि इसके प्रीवियस टैब में यहाँ जाएंगे तो यहाँ क्लिक करेंगे तो आपका पुराना पेज जो विज्ञप्ति वाला है, इंस्ट्रक्शंस वाला है, वो यहाँ पर खुला हुआ रहेगा। आप चाहें तो यदि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है तो आप इसको यहाँ पर क्लोज आइकन पे क्लिक करके क्लोज कर दें। You are watching Mantra Tutorials. Subscribe our YouTube channel for new updates. Thank you for watching.